burj dilo यानी कि aquarius, आज आप समाजी तौर पर किसी हद तक परेशानी का सामना उठा सकते हैं, लेकिन आप ख़ुद को कामयाब करने के लिए एक नए नुक्ता नज़र पर देखने की कोशिश करेंगे। आपके साथ ही आपके काम के हवाले से आपकी राय जानने की भी कोशिश करेंगे। आज घर के बुज़ुर्ग ज़हनी और जिस्मानी तौर पर ख़ुद को बहुत ही पुरसकून और मुतमईन महसूस कर सकते हैं। आपको घरेलू मामलात को हल करने के लिए घर से बाहर निकल कर तमाम हालात का जायज़ा लेकर मामलात को अपने कंट्रोल में करना होगा। जो आपके हक़ में बेहतर हो वहाँ पर ही ताल्लुकात में भी बेहतरी मुमकिन हो सकती है, और जो आपके हक़ में बेहतर नहीं है वहाँ पर ताल्लुकात में बेहतरी भी मुमकिन नहीं। आपका लकी नंबर है चार और छः। लकी पत्थर याकूत, हाकिम सियारा यूरनस, लकी रंग नीला, अंसर हवा और आपका लकी दिन बुध है। burj hamal यानी कि aries, आज आपको हर तरह की क़यास आराइयों से बचना होगा और बड़ों के मशवरों पर भी अमल दरामद करना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। किसी को भी अपने रास्ते से हटाने का सोच कर आपके लिए बेकार है। बेहतर ये है कि आप ख़ुद को अपने जज्बात को निभाने और अपने तमाम काम आसान करने पर तवज्जो दें। मोहब्बत के मामलात में आज आपको बहुत ही एहतियात से काम लेना होगा। अपने जज्बात को और अपने एहसासात को कंट्रोल करें। अपने बच्चों को करियर के हवाले से आपको बहुत ही सोच विचार से फ़ैसले लेने होंगे ताकि किसी तरह से उनकी दिल शिकनी ना हो और आपके फ़ैसले से उनकी हौसला अफजाई हो। आपका लकी नंबर है छः, चार और सात। लकी पत्थर हीरा और याकूत। लकी रंग सुरख, हाकिम सियारा मरीख, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। burj sartan यानी कि Cancer, आज आपको खुद ही अपनी कारोबारी और माली पेचीदगियों से बाहर निकलने के हवाले से सोचना होगा। अगर आप कामयाब हो गए तो आगे जाकर नए मंसूबों और शराकतदारों से बातचीत करने में कामयाब हो सकेंगे और अमली इकदाम उठाकर भी आप इन सब से अपना पीछा छुड़वा सकते हैं। इस अमल में एक अहम दोस्त आपकी भरपूर मदद करेगा। आज तालिब इल्म बहुत से तालीमी मामलात में शिद्दत से तवज्जो तलब करने की कोशिश करेंगे ताकि अपने करियर में कामयाबी हासिल कर सकें। aaj ka din गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज़ करें।
आपका लकी नंबर है तीन और आठ। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन। लकी रंग सफ़ेद, हाकिम सियारा चांद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमेरात है। burj jadi यानी कि capricorn, आज अपने कारोबारी मामलात के हवाले से किसी दूसरे शख्स को शामिल करने और उससे मुशावरत करने के लिए आपको मदद मिल सकती है। आपको किस तरह से ज़्यादा नफ़ा मिलेगा और किस तरह से नुकसान का इम्कान है, इस तरह के तजज़िए से आपको किसी तरफ से कुछ फ़ायदा नज़र फ़ौरन से नहीं आएगा, लेकिन इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश करें, बाद में आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। आज अगर आप महबूब पर ज़्यादा तवज्जो देंगे तो उसके बरक्स आपको भी तवज्जो और मोहब्बत मिलने का इम्कान है। आज आपको बच्चों की तालीमी सरगर्मियों के हवाले से जायज़ा लेना होगा और उनकी रहनुमाई भी करना होगी। आपका लकी नंबर है तीन और सात। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सब्ज़, हाकिम सियारा ज़ोहर, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन जुमा है। burj joza यानी कि Gemini, आज बुज़ुर्गों की मुशावरत की ज़रूरत पड़ सकती है, जिस पर अमल करके आप बहुत से मालियाती अमूर को हल करने में कामयाब हो जाएंगे और काफ़ी हद तक आपकी परेशानी भी हल होगी। लेकिन हर काम में मुशावरत का ये मतलब नहीं कि आप ख़ुद से कुछ भी करने या सोचने की हिम्मत ना करें, बल्कि अपने पेशा वराना अमूर पर ख़ुद से भी अमल करने की कोशिश करनी चाहिए। आज बच्चों के दाखिले का मसला हल हो जाएगा, जिसकी वजह से आपकी एक बड़ी मुश्किल आसान होने का इम्कान है। aaj ka din सफ़र के से गुरेज़ करें, किसी नागहानी हादसे का अंदेशा हो सकता है। आपका लकी नंबर है चार और तीन। लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम सियारा अतारद, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। burj asad यानी कि Leo, आज आपको अपनी दफ्तरी सियासत से बचना होगा। अपने काम पर तवज्जो दें ताकि अफसरान बाला की अहमियत हासिल कर सकें, वरना आपको बिला वजह साथी कारकुनान की लगाई बुझाई से उनकी नज़रों में गिराने की कोशिश करेंगे और आपको अपने बचाव के लिए बहुत ही अक्लमंदी और समझदारी से सामना करना होगा। आज आपको बच्चों की तरफ से खुशखबरी मिलने का भी इम्कान है, जिसकी वजह से आपको बहुत ही खुशी और बच्चों पर फ़ख्र भी महसूस होगा। इस खबर की वजह से कोशिश करें कि आप बच्चों और घर वालों को एक शानदार दावत दें। आपका लकी नंबर है पाँच और आठ। लकी पत्थर लाल और याकूत। लकी रंग सुनहरा और नारंगी। हाकिम सियारा सूरज, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। burj meezan यानी कि libra, आज आपको कुछ हद तक जज्बाती होने के बावजूद भी मुस्तकिल तौर मुस्तकबिल के मंसूबों को हतमी शक्ल देना होगी और इसके साथ ही आप गैर मुतवक्को सूरत हाल के लिए भी ख़ुद को ज़हनी तौर पर तैयार रखेंगे। इसलिए किसी भी कारोबारी या ज़ाती अमूर में ज़िद को दरमियान में ना आने दें, वरना इससे हालात बिगड़ सकते हैं। आज आपको अपनी मोहब्बत के हवाले से काफ़ी चौकस रहना होगा और कोशिश करना होगी कि कोई ऐसी बात या काम ना करें जिसकी वजह से महबूब का या साथी का मूड ख़राब हो, वरना बिला वजह की कशीदगी और परेशानी हो सकती है। आज गैर मुतवक्को तौर पर मेहमानों की आमद का भी इम्कान है। आपका लकी नंबर है चार और छः। लकी पत्थर संग यश्म, लकी रंग नीला और सफ़ेद, हाकिम सियारा ज़ोहरा, अंसर हवा और आपका लकी दिन जुमा है। burj hoot यानी कि pisces, आज आपको अपनी कारोबारी सूरत हाल को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए अपनी कोशिशों को कामयाब करना होगा और एक बेहतरीन हिकमत अमली से काम लेना होगा। अगर आपको अपनी कामयाबी के इम्कानात कुछ हद तक कम लगें तो ख़ुद को जज्बाती बनाने से बेहतर है कि अपनी कार्रवाइयों और सोचों को मुस्बत बनाने ताकि मकाम बना सकें। आज कुछ मामलात में आपको लगेगा कि आप ज़बरदस्ती सबको मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि आपका दिल भी इस बात की गवाही दे रहा है कि ये सब कुछ इंतहाई गैर मुनासिब और गैर मुहज़्ज़ब है। लिहाजा ख़ुद को हालात के साथ हम आहंग करने की फ़ितरी कोशिश ज़रूर करें। आपका लकी नंबर है पाँच और नौ। लकी पत्थर लाल रंगदार, लकी रंग अरगवानी, हाकिम सियारा नेपच्यून, अंसर हवा और आपका लकी दिन जुमा है। burj qos यानी कि sagittarius, आज आपको किसी मुखालफत की तंजिया बातों और तल्ख कलामी की वजह से काफ़ी हद तक तकलीफ़ महसूस हो सकती है। लिहाजा कोशिश करें कि इन जज्बाती रवैयों का शिकार ना हों। खुद पर कंट्रोल करें ताकि गुस्से में या जल्दबाजी में किसी तरह की भी कोई तंजिया बात का जवाब ना दें।
अपनी तमाम तर तवज्जो कारोबारी अमूर पर रखें। इसके साथ ही कुछ माली अहदाफ पर भी नज़रसानी करना ज़रूरी है। आज अपने कामों से फुर्सत निकाल कर घर वालों के साथ प्यार और मोहब्बत से पेश आने की भी कोशिश करना होगी। आपका लकी नंबर है तीन, लकी पत्थर पुखराज, लकी रंग सुरख, हाकिम सियारा मुश्तरी, अंसर आग और आपका लकी दिन जुमेरात है। burj aqrab यानी कि स्कॉर्पियो। आज आपको अपनी मौजूदा ज़िंदगी में तमाम ख्वाहिशात को हासिल करने की तलब आप में मेहनत और जद्दोजहद को बढ़ा देगी, जिससे आपको अपने मनपसंद और मस्बत नताइज मिलने का इम्कान है। बहुत से नए सरमायाकारी के कामों में और बाहमी लेन देन के मामलात में बुज़ुर्गों की मशावरत की ज़रूरत महसूस हो सकती है। आज आपको मोहब्बत के मामले में किसी तरह से भी जज्बात में आकर कोई भी ऐसी बात या हरकत नहीं करनी चाहिए जिससे आपको, आपके महबूब को या शरीक हयात को बुरा महसूस हो और आपको उनके सामने शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। आपका लकी नंबर है तीन और आठ, लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद, हाकिम सियारा चांद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमा है। burj sor यानी कि taurus. आज आपका किसी छोटी और मामूली सी बात पर और भी तल्ख कलामी की वजह से रवैया तब्दील हो सकता है, जिसका बराह रास्त असर आपकी ज़ाती ज़िंदगी पर पड़ेगा। इसलिए आपको हालात को समझने की बहुत ही अहम ज़रूरत है। आप इन हालात को समझने के लिए सिर्फ अपने वजदान पर ही भरोसा करें और इस हवाले से बाहमी मशावरत भी कर सकते हैं। दूसरों के मशवरे अक्सर शक व शुबात और मशकूक साबित हो सकते हैं। बाज़ दफ़ा दूसरों के मशवरे आपकी ज़ात पर मस्बत असरात भी छोड़ते हैं। इस हवाले से आपको ख़ुद से सोचना होगा। आज माली अखराजात हद से बढ़ सकते हैं, इसलिए आपको कंट्रोल करने के लिए बजट का मामूल बनाना चाहिए ताकि परेशानी से बच सकें। आपका लकी नंबर है एक और नौ, लकी पत्थर नीलम, लकी रंग नीला, हाकिम सियारा ज़ोहरा, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन जुमा है। burj sumbla यानी कि Virgo. आज आपको अपने जारी करदा मालियाती और तख्लीकी मंसूबों में तवाज़ुन कायम रखना चाहिए और इसके साथ ही दूसरों की पसंद और नापसंद का भी ख्याल रखना होगा ताकि आप अपने इन मंसूबों को तरक्की और कामयाबी की तरफ ले जा सकें और ख़ुद को भी मुतमईन महसूस करें।
आप अपनी लाइफ में कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे आपका हौसला बुलंद हो और लोग आपकी तारीफ़ करें। आज अफसरान बाला की भी मुकम्मल तौर पर ताउन मिलने का इम्कान है, जिसको कुछ साथी कारकुन बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, लेकिन आपको अपनी कारकर्दगी पर फ़ख्र महसूस होगा। आपका लकी नंबर है चार और आठ, लकी पत्थर अकीक यमानी, लकी रंग ब्राउन, हाकिम सियारा अतारद, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है।